इसने तंगी में रहते हुए भी जीविका के लिए अपने पास जो कुछ था वो सब दे डाला। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय 21 पद संख्या 4। आज माता कलीसिया धन्य कुमारी मरियम का मंदिर में समर्पण का स्मृति दिवस मनाती है। कहा जाता है कि एक बार माता मरियम ने हंगरी के संत एलिजाबेथ को दर्शन देकर कहा था, उसने बालावस्था में ही यह निर्णय लिया था कि वो ईश्वर के लिए जीवन जिएगी, अपने आप को ईश्वर को समर्पित करेगी और उसी समर्पण का पर्व आज हम मनाते हैं। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब हम लोगों ने बपतिस्मा लिया है, उस प्रभु पर विश्वास रखते हुए वही मां मरियम आज आपको और मुझे बुलाता है। क्यों? कि हम भी अपना समर्पित यानी ईसाई जीवन, विश्वासी जीवन, ये कठोर विश्वासपन को अनुभव करते हुए उस प्रभु के साथ जीने के लिए कोशिश करें। मुश्किलें जरूर होंगे। मां मरियम को आसान नहीं था। मरियम, मां मरियम का जीविका बहुत आसान नहीं थी। बहुत कांटे थे, बहुत पत्थर थे, लेकिन हिम्मत और विश्वास में कभी उन्होंने कमी नहीं लाया। जो दुख तकलीफ उनका जीवन में आते थे, उन्होंने किसी को बताया नहीं। शायद आपका अच्छाइयों को देखकर, आपके भले कार्यों को देखकर लोग होंगे रास्ते में कांटों के समान, पत्थर के समान आपको रोकने के लिए, आपको नीचे गिराने के लिए। क्या उसके बावजूद भी जब आप जानते हैं आप सही रास्ते में हैं, आपने वो रास्ता चुना है जहां कोई चले नहीं आज तक, क्योंकि वहां कठिनाइयां बहुत है। प्रभु ने स्वयं कहा है सुसमाचार में, सांकरे दरवाजे या रास्ते को अपनाओ, कठिन है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, विश्वास जीवन आसान नहीं है।
देखिएगा आज का सुसमाचार में किस प्रकार वो विधवा सच्चे समर्पण की बात हमारे सामने रखती है। उनके लिए कठिनता होगा, जो कुछ अपने पास था वो सब कुछ देने के लिए, उसके बावजूद भी, उसके बावजूद भी वो प्रभु को देती है। जब हम काम करते हैं, जब हम कमाते हैं, क्या हम उसमें से कुछ कलीसिया के लिए देते हैं? माला के ग्रंथ में लिखा है, अपने दशमांश जो अपन कमाते हैं उसमें से कलीसिया को देना है, प्रभु को देना है। अर्थात हमारे सारे हृदय, बुद्धि, आत्मा से हमें समर्पित करना है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज यह पर्व आपको और मुझे बुला, बुलावा देता है कि मेरा विश्वासी समर्पण जीवन किस प्रकार है। परिवार में हो, समाज में हो, कार्यस्थल में हो और अन्य जगह पर भी मैं ईसाई जीवन किस प्रकार जीता हूँ। आमीन।